और फैमिली वेलकर सेंटर में ये जवानों को बुलाते हैं, जवानों की मेंसाबों को बुलाते हैं, जवानों की मैडम अगर नहीं आई तो उनको धंकी दे दी जाती है, आपके हज्बेंट को हम बोरी बिस्तरा गुल करवा देंगे, ये कौन सा लेंग्वेज, कौन सी भासा आई आई आप जवानों की मैडम जवान ने किसी कारण बस अपनी फैमिली रखी है अपने बच्चे रखे हैं किसी शमश्या की वज़शेगर में हला ठीक नहीं है या कुछ दुख बिमार है चलो मिलिटरी हर्पिटल में हिलाज हो जाएगा जवान लाता है अपनी परिशानी के लिए जवान है घर की सपाई करने के लिए जवान है 20 से 25 से 30 जवान तक इनके घरों में लगे रहते हैं जो कि एक सब्से बड़ा गोटाला है सब्से बड़ा ब्रस्टा चार है इस पर कोई नजर ने रख रहे हैं लोग इस पर कोई बोलने को खुश नहीं है लेकिन हम ब आई पी अफसर आता है तो जूनियर अफसर अपनी में सबको लोगों को वहां रिश अपसर में बेज़ देंगे इस प्रकार से इन लोगों ने अपनी एक यूनिटी बना रखी है जीनियर अफसर से जूनियर अपसर सब एक हैं यह मिले हुए है इन्होंने सेना के अंदर फ पच्छे इनकी फैमिलियां इनकी में साब लोग यहां कमांड कर रही है उनका चल रहा है यहां वो बोलेंगे वो होगा किसी को जवान बोलेंगे इसको वहां बेज़ो तो साब अपसर उसी को वहीं बेजता है क्यों इन में साब लोगों का बुल बाला है सेना गंदा सेना महार को चल रही है कंसे सफल हो सकती है कहां से शेक्षच से कुषक्ष tudo क只 हो सकते हम लोग कि इनकी वेम्लियां कमाण कर रही है जिनको क.» यंको कुछ पता ही निए वो जवानों को ब्लेडी बोलती है उनको सलामी मानने पड़ती है उनको सलूट मानना पड़ता है मैंसाब लोगों को ओफिसर को ओफिसर बोलता मुझे मारो मत मारो मेरी मैंसाब को सलूट मारो तो ये कुण सा काम करवा रहे हो आप हमसे हम आपके मैंसाब को सलुट मारे हैं तो आप भी मारे हो हमारी मैडम को सलुट आप हमारी मैडमों को वहां family welfare center नग्स करने को बोलते हैं आपके मैंसाब लोग भंसती हैं आपके बड़े senior अवसर आते हैं junior, जवानों की मेंसाब वहां डंक्स कर रही है, नात रही है, ऐ कुन सा तरीका है आप लोगों का, क्यों इतना परिशान कर रह Reynolds कर रहे हो जवानों को, यह Family Coffee Center क्यों चला रहे हो आप लोग को दिखाने के लिए जवानों को चक्कर कटाने के ल और्डरों में देते हैं अगर कल फालाने की मेडम वहां पे नहीं आई सेलाई मेशिन चलाने के लिए तो वह बिस्तरा अपना गोल कर लेगा और यहां से चल देगा यानि उसको तुरंट पोस्टिंग कर दी जाएगी इनकी फैमिलियों की इनकी मेंसाब लोगों की ऐसी पाव वने यहां से उसला जाएब यहां अगर किसी जमान को जोंसे पोस्टिंग भी देंगे तो उहां पहले फ़्सटींग क्या ना घृते हैं उसको दो हैं उसका क्या मतलब होता है इसके मतलब जवानों को आवाशारों शेक खत रहा है जवानों को अफसरों से खत्रा है इनकी unity बनी हुई है जवान कुछ बोल नहीं सकता इनको अपने हग की लड़ाई भी जवान नहीं लड़ सकता इनकी मेंसाबों की चम्चागिरी करो इनके लिए गाड़ियां लागू है एक फोन करती है दो सकंड गंदर इनके पास गाड़ी पहुंच जाती है ऐसे हालात कर रिखिये इनके फोज की यह हालात है आज सेना की जवान गाड़ी मांगेंगा नहीं मिलेगी जवान को गोली भी लग जाएगी न तद भी गाड़ी नहीं मिलती मरने दो बोला शहीद जवान को प्रियोटी नहीं है जवान को प्रियोटी नहीं है ज duplicate में भारस्चारकार जवान को दे रही है इनकी मैं हтор्याँ को ने लेकिन यहाँ चल रहा। सारा उल्टा शिस्टम पूराуждा कि आप कलोदिंग में देखो कोड़न के कितना जोटाला है हम पूरी clothing खरीद के पहनर रहे हैं, एक भी कफड़ा हमारा store कर नहीं है, सरकारी नहीं है, सब्हारा खरीद के पहनरे है, तो फिर यह clothing इस्पू हो क्यों रहा है? ने गोड़ाला नहीं है इसकी जांस नहीं औन शाइए। जब रहे हमेरे कोई कोई पहन से सरकारी पहन भी लिया तो ऐस्न उस पर हमली उठा है यह कूंसा कपड़ाए देरा तो क्वार्ण में इस औरicking कर रहे हैं? तो इसकु कर रहे हमें? बेकुप बनाने के लिए, गवर्मेंट पर चुना लगाने के लिए, सारे मिले हैं, सब गोटाले हो गए हैं, कलोधिंग पे भी गोटाला हो रहा है, जवानों का जो गोधिंग मिलता है, बंद होना चाहिए, उसके बदले जवानों को पैसा दे दिया जाना चाहिए, खाने पर गोटाला है, वहां से राशन आउट हो रहा है, जवानों को आप राशन का, क्लोधिंग का पैसा दे दो, जवान अपना खा लेगा, शिविल बंदों को भी रोजगार मिलेगा, कहीं कैंटी ने खुलेंगी, और हम अपना जहां में 200 उर्फे मिलेंग हमारा खाना 100 उर्फे में हो जाता है, बाके का खाना ये आउट कर देते हैं, बेज देते हैं, पैसे ले ले लेते हैं, पैसे खा जाते हैं, सारा गोटाले में लिपते हैं, लोग बोलते हैं सेना में गोटाले नियों होते हैं, तो सबसे ज़्यादा गोटाले शेना के अंद यह हम काम करेंगे, निश्चिती, यह सब बंद करना होगा, जो अंग्रिजों के समय से चला हारा शेना के अंदर, जो मिलिटरी लव संसे तालिस से पहले, उस टाइम गुलामी का मिलिटरी लव चल रहा है, उसे कत्म किया जाएगा, और जवानों से जो गुलामी करा ही जारी ह जो अपसर कर रहे हैं, जवानों का अत्याचाय कर रहे हैं, जवानों का शोषण कर रहे हैं, अपने सारे नीजी काम जवानों से करवा रहे हैं, और जब पूरे जवानों को नीजी काम में लगाओगे, तो जो हमारा असली काम है उसे तो हम भूली जाएंगे ना, इसलिए ह कहीं सेक्सेश नहीं हो रहे हैं कहीं ऑपरेस्टन हमारे सेक्सेश नहीं हो रहे हैं मुटबेड में हमारे जवान सईद हो जाते हैं जो एक हथे हतियार चला के मिल्टेंट आता है वह हम पर हैवी हो जा रहा है हमारा जन्मजाद काम है हतियार चलाना गोली चलाना वह हम पर अपरन डालेट, व्हुन हाथ प्विए क केडिने जाध है। इनकी रिस्ते दारों में ईचेन के जवान घूम रहे हैं, इस वजाँ से ज़वानों का जो हकीकत काम है, वह उन्हें नहीं किया दिया जा रहा है। इसाइसे वो उसकाम को भूलके और वहांजब जाते हैं तो यह सब चीज़ें सेना का निची करण्ट बंद होना चाहिए लिए इसेना का जो यह शान का काम कर एक जाना चैनली में तकी आपना स्थान लेगी और ये काम जल्दी से जल्दी होगा हम सब लोग आप लोगों के सहयोग से जैन जै भारत